महेंदर सिंग धोनी के खास गुड जो नहें महान कप्तान बनाते हैं धोनी शान्त सुभाव के हैं और उनके चेहरे से उनके अंदर चल रहे विचारों को जान पाना नामुम्किन है वटपिच और मौसम के हिसाब से प्रियोग करते हैं और टीम में बदलाव लाते हैं धोनी टीम में फिर बदल करने से जज़कते नहीं हैं और खेल में किसी प्रकार का समझावता नहीं करते हैं वह परिस्तितियों के हिसाब से ही टीम का चुनाव करते हैं कप्तान के तार पर योजना बनाने में उनका कोई सानी नहीं है वह जानते हैं कि टीम को सफल बनाने और अच्छा प्रदर्शन बनाए रखने के लिए पोधसाहित करने ही तु उन्हें बहतरीन प्रदर्शन करना होगा वह हार या जीत के विशह में नहीं सोचते वह क्रिकिट को शतरंज के खेल की तरह खेलना चाहते हैं क्योंकि वह जानते हैं कि किसी भी कدم से खेल बदल सकता है धौनी हमेशा मुस्कुराती रहते हैं धौनी में देश के लिए बहुत कुछ कर दिखाने का जजबा है धोनी की खासियत है कि वह अंतिम गेन तक उम्मीद नहीं छोड़ते और उनका यही गुण उनकी टीम का होस्ला बनाई रखता है धोनी में खेल के सभी पहलूँ पर बारीकी से गौर करने का खास गुण है और इसी वजह से वह कफ्तान के तोर पर अनुखे प्रियोग करते हैं उनके इस गुण की जहलक उनके हर मैच में मिलती है और ऐसा लगता है कि अब तक खेले गए हर मैच में उन्होंने नया कुछ सीखा है उन्होंने अपने सीनियर खिलाडियों से बहुत कुछ सीखा है धोनी काफी फिट और फुर्तेले होने के अलावा स्मार्ट क्रिकेटर भी है उनमें घजब का सैयम है साथी साथ वह हमेशा चौकनने रहते हैं वो टीम के गेंदबाजों का बेहत चत्राई से प्रियोग करते हैं धोनी अपने फैसनों का अंजाम जानते हैं और जिम्यदारी लेने के लिए तयार रहते हैं धोनी को एक निडर कप्तान के तोर पर भी चाना जाता है उनके यही सभी गुड उनको एक बेहतर कप्तान बनाते हैं धोनी दुनिया के सबसे बहतरीन विकेट कीपरों में से एक हैं विकेट कीपिंग करते समय उनमें एक अलग तरह का आत्म विश्वास होता है स्पिन गेन बाजी के दौरान वे आम विकेट कीपर की तरह अपनी कमर जुका कर स्विंग करते हुए बॉल कलेक्ट नहीं करते और इसी वजह से वह स्टंपिंग करने में बेहतर तेज है बलेबाज के दौर पर उनकी खूबी है कि वे हाथों को नीचे ले जाते हुए ताकत के साथ स्टोक लगाते हैं और गेन को मनचाही दिशा में पहुचा देते हैं ट्रन लेने के लिए दोड़ते समय भी उनकी गती बेहत तेज होती है बले को बहुत नीचे पकड़ने के वज़े से बलेबाजी करते समय उनका नियंतरन अगजब का हुता है